हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हर्षवर्धन। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पैनल डोर और ग्लास डोर की ड्राइंग बताएंगे, ठीक है। जिसमें मतलब कि एक ही डोर में पैनल भी लगा होगा और हमारे ग्लास भी लगे होंगे, ठीक है। तो इसका नाम हो जाएगा पैनल एंड ग्लास डोर, ठीक है। इसका नाम हो जाएगा पैनल एंड ग्लास डोर। इसको आप फुल्ली नहीं बोल सकते क्योंकि इसमें पैनल भी आ गए और ग्लास भी आ गए, ठीक है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले जो डोर का साइज होता है 1.20 मीटर इंटू 2.10 मीटर होता है। इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 120 इंटू 210 सेंटीमीटर आ जाएगा। हम इसके लिए हम एक स्केल मान लेते हैं 1:10, यानी कि 1 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर के बराबर है, ठीक है। तो इसकी 120 ये इसकी चौड़ाई होती है, 210 ये इसकी लंबाई होगी गेट की, ठीक है। अब 120 को जब स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 120 को 10 से भाग देंगे तो 12 सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। इसके लिए आपको सबसे पहले एक 12 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। चलिए हम 120 सेंटीमीटर की, यानी कि स्केल में बात करेंगे तो 12 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है, इस तरह से। अब इसकी जो लंबाई आएगी, ऊंचाई आएगी, वो 210 सेंटीमीटर आएगी। 210 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 21 सेंटीमीटर आ जाएगी, यानी कि आपको यहाँ से ऊपर की ओर 21 सेंटीमीटर, ये कितना हो गई 15। तो इसमें हम कितनी ऐड कर देंगे, 6 सेंटीमीटर और ऐड कर देंगे, तो 15 और 6 21, ये बन गई, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ से ये 15 और 15 में हम 6 सेंटीमीटर और ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये 15 6 21 सेंटीमीटर बन चुकी है, ठीक है, गेट की ऊंचाई। अब आपको क्या करना है, अब हम इसमें लगाते हैं ऊपर हॉर्न, ठीक है। हॉर्न का जो साइज होता है वो 10 सेंटीमीटर से 15 सेंटीमीटर के बीच होता है, तो हम यहाँ पर 10 सेंटीमीटर ले लेंगे, ठीक है। 10 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 1 सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। यानी कि आपको इधर से 1 सेंटीमीटर, यानी कि इस लाइन से लेफ्ट साइड की ओर 1 सेंटीमीटर और इस लाइन से राइट साइड में 1 सेंटीमीटर बाहर निकाल लेने हैं, ठीक है, ठीक है। इस प्रकार हमने यहाँ से लेके यहाँ तक की ये बाहर निकाली है 1-1 सेंटीमीटर। अब देखिए जो हॉर्न की जो थिकनेस होती है, मोटाई होती है, वो 8 सेंटीमीटर होती है। 8 सेंटीमीटर को स्केल पर कन्वर्ट करेंगे तो 0.8 सेंटीमीटर आ जाएगा, यानी कि 8 mm। अब आपको इस पॉइंट से नीचे की ओर कितना आना है, 8 mm। ये आ गए हम 8 mm, ठीक है। अब इधर से भी आपको नीचे कितना आना है, 8 mm। नीचे की ओर कितनी लाइन ड्रॉ करनी है, 8 mm, ठीक है। अब देखिए ये बन चुकी है इसकी थिकनेस। अब आपको इन दोनों को मिला देना है इस लाइन से ऐसे, ठीक है, ऐसे इसको मिला दीजिए, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, अब यहाँ से यहाँ तक की जो ये लाइन है इसको आप इरेजर कर दीजिए। ठीक है, हमने यहाँ से यहाँ तक की ये लाइन इरेजर कर दी। अब हम लगाते हैं इसमें पोस्ट। ठीक है, पोस्ट का जो साइज होता है वो 8 × 10 सेंटीमीटर होता है। 8 सेंटीमीटर लेंगे हम यहाँ पर। 8 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो ये भी 8 mm यानी कि 0.8 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसको भी ड्रॉ करते हैं। यहाँ आ जाएगा 8 mm, ऐसे ऊपर की ओर लाइन ड्रॉ करिए। इसी प्रकार यहाँ इस लाइन के बराबर तक। ठीक है, इसी प्रकार यहाँ से भी ऐसे लाइन ड्रॉ करिए और इस लाइन के बराबर तक। ठीक है, और इन दोनों को आपस में मिला दीजिए ऐसे। ठीक है, अब आपको क्या करना है, अब हम इसमें लगाते हैं रिबैक। अब रिबैक का जो साइज होता है वो 1.5 सेंटीमीटर होता है। ठीक है, 1.5 सेंटीमीटर को स्केल पे कन्वर्ट करेंगे तो 0.15 सेंटीमीटर आ जाएगा, यानी कि लगभग 1.5 mm। इस पोस्ट के इधर लेफ्ट साइड में और इधर पोस्ट के राइट साइड में रिबैक शो करती है ऐसे। ये आपको ऐसे डॉटेड लाइन में शो करना है। ठीक है, ऐसे ये आपको ऊपर तक ही ड्रॉ कर लेना है। ठीक है, इसी प्रकार इधर से भी ऐसे बनाते चलिए। ठीक है, इसको भी आप ऊपर तक करिए। ठीक है, अब इसको यहाँ, अब जो ये लाइन है इसके ऊपर भी आपको कितनी लेनी है, 0.15 सेंटीमीटर, और इन दोनों को आपस में मिला देना है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से मैंने यहाँ पर भी ये शो कर दिए। अब आपको क्या करना है, देखिए आपको जो यहाँ से यहाँ तक की लाइन है इसका आपको सेंटर पॉइंट ले लेना है और सेंटर पॉइंट से एक ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है ऊपर की ओर यूँ, और ऊपर तक मिला देना है। ठीक है, इतना करने के बाद इस सेंटर लाइन के 10 सेंटीमीटर लेफ्ट और 10 सेंटीमीटर राइट पर भी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। 10 सेंटीमीटर यानी कि स्केल में बात करेंगे तो 1 1 सेंटीमीटर। ठीक है, ऐसे मैंने यहाँ से ये 1 1 सेंटीमीटर की दूरी पर ऐसे ही लाइन ड्रॉ कर दी।
ठीक है, अब जो ये बराबर वाली लाइन है, एक तो ये वाली पोस्ट वाली लाइन और ये पोस्ट वाली लाइन, इनसे भी 10-10 सेंटीमीटर की दूरी पर ही ऐसे ही लाइन ड्रॉ करिए। ठीक है, ठीक इसी प्रकार यहाँ पर। ठीक है, इतना करने के बाद अब हम इसमें बनाते हैं टॉप रेल, बॉटम रेल और एक लोक रेल। ठीक है, टॉप रेल का जो साइज होता है वो 10 × 4 सेंटीमीटर होता है। हम इसमें 10 सेंटीमीटर यूज करेंगे। 10 सेंटीमीटर यानी कि 1 सेंटीमीटर, यानी कि आपको ऊपर से नीचे की ओर लगभग यहाँ आ जाएगा 1 सेंटीमीटर और इधर से नीचे 1 सेंटीमीटर। ठीक है, लाइन ड्रॉ कर लेनी है ऐसे। ठीक है, इतना करने के बाद अब हम बनाते हैं इसमें बॉटम रेल। बॉटम रेल का जो साइज होता है 20 × 4 सेंटीमीटर होता है। 20 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 2 सेंटीमीटर आ जाएगा, यानी कि आपको नीचे से ऊपर की ओर कितना 2 सेंटीमीटर यहाँ ऐसे ही लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ठीक है, अब हम बनाते हैं इसमें लोक रेल, जो कि बीच में बनती है। लोक रेल का जो साइज होता है वो 1 मीटर होता है बॉटम से ऊपर, यानी कि नीचे से यहाँ तक 1 मीटर होता है। 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। 100 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 10 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, यानी कि आपको नीचे से ऊपर की ओर 10 सेंटीमीटर पर पॉइंट मार्क कर लेना है ऐसे। ठीक है, और पॉइंट मार्क करने के बाद इस पॉइंट के, ठीक है, इस पॉइंट के कितना लेना है, 10 सेंटीमीटर ऊपर 10 सेंटीमीटर नीचे। देखिए कैसे ये ऐसे हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर यानी कि 1 सेंटीमीटर, ये आपको ध्यान रखना है ऐसे। अब इस पॉइंट के 10 सेंटीमीटर ऊपर एक और ऐसे ही लाइन ड्रॉ करिए ऐसे। ठीक है, अब देखिए जो कि हम पैनल एंड ग्लास डोर बना रहे हैं, तो हम इसमें ऊपर तो ग्लास बना देंगे, ठीक है, और नीचे पैनल बना देंगे। ठीक है, अब देखिए ऊपर हम क्या बनाएंगे, ग्लास। अब ग्लास के लिए आपको क्या करना है, अब यहाँ से यहाँ तक की जो ये लाइन है इसका सेंटर पॉइंट ले लीजिए, ये आ गया, और इस सेंटर लाइन से 5 mm ऊपर 5 mm नीचे, यूँ ऐसे लाइन ड्रॉ कर दीजिए। ठीक है, इस तरह से।
बस इतना करना है आपको, ठीक है। अब देखिए हमने जो सेंटर लाइन ली थी, यानी कि यहाँ से यहाँ लेके यहाँ तक की जो ये लाइन थी, इसका सेंटर पॉइंट पकड़ा और यहाँ से ये लाइन ड्रॉ कर दी, और इस जो ये लाइन ड्रॉ कर दी इस पर भी रिबैक शो होगा। अब रिबैक का जो साइज होता है 1.5 सेंटीमीटर, स्केल में बात करेंगे तो 0.15 सेंटीमीटर यानी कि लगभग 1.5 mm आ जाएगा। ऐसे ही आपको यहाँ पर भी ये रिबैक शो करना है, ठीक है। ऐसे आप ऊपर तक इसको शो कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए अब ऊपर बनाएंगे हम ग्लास। अब ग्लास के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ से इस पॉइंट के कोने से देखिए 2 mm हॉरिजॉन्टल चलिए ऐसे, और 2 mm आप वर्टिकल चलिए ऊपर की ओर ऐसे, और यहाँ से यूँ लाइन ड्रॉ करिए, ठीक है, यूँ ऐसे, ठीक है। और इन दोनों को भी मिला दीजिए ऊपर। अभी देखिए हमने क्या किया है, हमने इधर से 2 mm, इधर से 2 mm, इधर से 2 mm और ऊपर से नीचे की ओर 2 mm की दूरी पर हमने इसमें एक स्क्वायर टाइप का ये बना दिया है, ठीक है। ऐसे ही आपको इसमें बनाना है, ऐसे ही इसमें, ऐसे ही इसमें, ठीक है, ठीक है। इस प्रकार हमने सभी में 2-2 mm से हटकर स्क्वायर टाइप के बना दिया है, ठीक है। अब इसमें आपको क्या करना है, हम इसमें क्या बनाए हैं हमने ग्लास। अब इसमें आपको ग्लास का सिंबल शो कर देना है, या फ्री हैंड या आपको स्केल से, ठीक है। मैं यहाँ पर फ्री हैंड ही कर रहा हूँ, आप स्केल से करिएगा, ठीक है। ऐसे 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 आपको इसमें ग्लास का सिंबल शो कर देना है, ठीक है। अब इसमें बनाते हैं नीचे हम पैनल। अब पैनल बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, देखिए आपको सबसे पहले तो ऐसे ही 2-2 mm की दूरी पर ऐसे इसमें स्क्वायर बना लेना है, सॉरी रेक्टेंगुलर बना लेना है ये यूं, ठीक है। ठीक इसी प्रकार इधर भी बना लेना है, ऐसे बना लेना है आपको, ठीक है। अब इतना बनाने के बाद अब इसी के अंदर 5-5 mm की दूरी पर कितना 5-5 mm, यानी कि आपको ये बना लेना है जो आप यहाँ से इधर 5 mm और ऊपर की ओर 5 mm ऐसे, ठीक है, ऐसे बनाना है और इसको ऐसे मिला देना है। ठीक है, इसी प्रकार इसमें भी 5 mm हॉरिजॉन्टल, 5 mm वर्टिकल और ऐसे और ऐसे बनाते चलिए। बस इतना बनाने के बाद फिर आपको स्केल से इन कोनों को आपस में ऐसे यूं मिला देना है। ठीक है, ऐसे ऐसे ही इसके भी कोनों को इस तरह से आपस में मिला देना है। ठीक है, इस तरह से अब ये बनकर तैयार हो चुका है पैनल एंड ग्लास डोर। ठीक है, आप चाहे तो इसमें एक यहाँ पर जो डंडाला टाइप का होता है वो लगा सकते हैं। इसके लिए आपको देखिए ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है और ऐसे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा लंबाई बढ़ा लीजिए इनकी, यूं यूं और ऐसे। ठीक है, ऐसे आपको कुछ कुंडी के टाइप का बना देना है, जैसे कि लोग लगता नहीं। ठीक है, ऐसे। अब ये बनकर इसका पैनल एंड ग्लास डोर का एलिवेशन बनकर पूरी तरह से तैयार हो चुका है। ठीक है, अब हम बनाते हैं इसका सेक्शनल साइड व्यू, यानी कि जब हम इसको डोर को यहाँ बीच में से काट कर देखेंगे तो ये कैसे दिखेगा। ठीक है, इसके लिए हम यहाँ इसको सेक्शन से काट देते हैं। ठीक है, ऐसे। ठीक है, इतना करने के बाद आपको क्या करना है, इसका जो ऊपर वाला, जो ये नीचे बॉटम वाला लाइन है, इसका प्रोजेक्शन इधर ले आना है। ठीक है, और जो ये हॉर्न बनाया था हॉर्न, इस हॉर्न का भी ऐसे यहाँ पर प्रोजेक्शन ले आना है। ठीक है, प्रोजेक्शन ले आने के बाद आपको एक ऐसे यूं लाइन ड्रॉ कर लेनी है बिना अभी के लिए। ठीक है, ऐसे। अब देखिए, अब हम लेते हैं इसकी थिकनेस, मोटाई। थिकनेस मोटाई कितनी आएगी, देखिए हमने पोस्ट बनाया था, पोस्ट का साइज क्या था 10 × 8 × 10 सेंटीमीटर। 8 सेंटीमीटर हमने इसमें बना दिया। अब कितना बचा, 10 सेंटीमीटर। अब 10 सेंटीमीटर की हम थिकनेस यहाँ पर लेंगे इसमें। ठीक है, 10 सेंटीमीटर को जब स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो ये 1 सेंटीमीटर आ जाएगा, यानी कि आपको इसकी जो थिकनेस आ जाएगी 1 सेंटीमीटर आ जाएगी। ऐसे 1 सेंटीमीटर की थिकनेस पर आपको यूँ ऐसे यूँ लाइन ड्रॉ कर देनी है। ठीक है, ऐसे, ठीक है। इसके बाद हमने बनाया था इसमें रिबैक। रिबैक का जो साइज होता है 1.5 सेंटीमीटर, इसमें बन चुका है। बचा है कितना, 4 सेंटीमीटर। अब 4 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 0.4 सेंटीमीटर, यानी कि अभी के लिए आपको क्या करना है, देखिए जो ये वाली राइट साइड वाली लाइन है, इससे लेफ्ट साइड की ओर 4 mm की दूरी पर यूँ ऐसे लाइन ड्रॉ करिए, ठीक, और ऊपर तक ऐसे बना दीजिए। और ये आपको यहाँ तक जो ये डार्क वाली लाइन है, यहाँ जो सी आपको ये दिख रही है, इसका प्रोजेक्शन लेके इधर इसको मिला देना है, देखिए ऐसे न्यू, ठीक है, और इसको ऐसे मिला देना है यहाँ पर। ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसके बाद बनाते हैं रिबैक। रिबैक हो चुका है हमारा, ठीक है। अब देखिए ये जो डॉटेड लाइन है ये हमारा रिबैक था। अब रिबैक का प्रोजेक्शन भी आपको इधर ले जाना है। इसके लिए क्या करना होगा, देखिए रिबैक का प्रोजेक्शन आपको इधर ले आना है स्केल की मदद से। ये हमारा रिबैक का प्रोजेक्शन आ गया और इसको ऐसे यूँ मिला दिया, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसके सभी प्रोजेक्शन इसमें ले आते हैं सेक्शनल साइड व्यू में। देखिए सबसे पहले ये ले आते हैं, इसका ये सेक्शन आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। एक ये आ गया और ये, ठीक है। इसी प्रकार इनका भी प्रोजेक्शन ये यहाँ आ चुका है, इसका प्रोजेक्शन यहाँ आ चुका है, ठीक है। इसी प्रकार इनका प्रोजेक्शन यहाँ और इनका प्रोजेक्शन यहाँ, ठीक है। इसी प्रकार इसका भी, इनका प्रोजेक्शन यहाँ स्केल की मदद से ले जा रहा हूँ मैं, ठीक है। इसका प्रोजेक्शन यहाँ और इसका प्रोजेक्शन, इसका प्रोजेक्शन, ठीक है। ठीक है, इसी प्रकार आपको इन दोनों का प्रोजेक्शन भी इधर ले आना है, ठीक है, ऐसे। अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए अब यहाँ से यहाँ तक का जो ये है हॉर्न है, ये चूंकि लकड़ी का वुड का होता है तो इसमें हम यहाँ पर वुडन का सिंबल शो कर देंगे, ठीक है। आपने देखा होगा गेट के ऊपर ऐसे। और यहाँ से यहाँ तक का जो हिस्सा है ये भी वुडन का ही है, तो इसमें वुडन का सिंबल शो कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ तक का जो ये गैप है इसमें आपको कुछ ऐसे यूँ बना देना है, ठीक है, जिस तरह से मैं बना रहा हूँ, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पर भी ऐसे, इसी प्रकार यहाँ, ठीक है, इसी प्रकार यहाँ सभी में बना देना है, ठीक है। यहाँ पर भी ऐसे ही यहाँ बना देना है आपको, ठीक है, इतना करने के बाद अब देखिए, क्योंकि ये क्या है हमारे पास, ये क्या बनाया है हमारे पास, पैनल। अब पैनल को इधर देखेंगे तो इसके लिए आपको दो सेंटर लाइन ड्रॉ कर देनी है ऐसे, क्योंकि ये यहाँ पर क्या है, पैनल है। ऐसे ही इसमें दो ऐसे लाइन ड्रॉ कर देनी है बराबर बराबर। ठीक है, और ये क्या है हमारा वुड पैनल, पैनल है। अब पैनल के लिए आपको कुछ ऐसे यूं सिंबल शो कर देना है। ठीक है, इतना करने के बाद अब जो बीच में गैप बचा है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो गैप बचा है, ये यहाँ से यहाँ तक का, ये चूँकि लकड़ी का है, वुडन का है, तो इसमें आप वुडन का सिंबल शो कर दीजिए ऐसे। ठीक है, इसी प्रकार यहाँ पर भी, ठीक है, इसी प्रकार यहाँ पर भी ये नीचे कितना है, वुडन का सिंबल, यानी कि ये लकड़ी का बचा हुआ है। ठीक है, अब ये बनकर तैयार हो चुका है। अब आपने देखा होगा कि जो हमारा दरवाज़ा होता है, दरवाजे के ऊपर हम लिंटर डालते हैं। ठीक है, अब लिंटर डालने के लिए देखिए लिंटर डालते हैं। अब लिंटर की जो हाइट लेंगे इसमें वो 10 सेंटीमीटर लेंगे। ठीक है, यानी कि आपको ऊपर की ओर 10 सेंटीमीटर, यानी कि 1 सेंटीमीटर स्केल में बात करेंगे तो, और यहाँ पर भी नीचे से ऊपर की ओर 10 सेंटीमीटर। ठीक है, और इसको मिला देना है यूँ ऐसे। अब इसमें आपको कंक्रीट का सिंबल शो कर देना है ऐसे, उसमें ऐसे कर देना है। ठीक है, अब इसके ऊपर हमारा क्या आता है, चूँकि जो इसके ऊपर आता है हमारा आता है ब्रिक मैसोनरी। ठीक है, अब ब्रिक मैसोनरी के लिए क्या होगा देखिए। ठीक है, ब्रिक मैसोनरी के लिए हमने क्या किया है, इधर 5 mm लिया, इधर 5 mm लिया, और इसकी जो हाइट ली है वो 1 सेंटीमीटर ली है, और इसमें ऊपर जिग जैग कटिंग में काट दिया और इसको ऐसे ब्रिक वॉल का सिंबल शो कर दिया है। ठीक है, अब ये सेक्शनल साइड भी पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। अब हम बनाते हैं इसका प्लान, यानी कि जब हम इसको यहाँ ऐसे सेंटर से, मान लीजिए इसको हम यहाँ सेंटर से इसको काट कर देखेंगे तो किस तरह से दिखेगा, इसकी ड्राइंग कैसे बनाते हैं, यानी कि प्लान इसको ऊपर से देखने पर। ठीक है, इसके लिए देखिए आपको जो सही ये प्रोजेक्शन है ये ऊपर की ओर ले जाने हैं। ठीक है, ये प्रोजेक्शन आप ऊपर ले गए, फिर यहाँ से स्केल की मदद से आप ये प्रोजेक्शन ऊपर ले गए। ठीक है, अब आपको एक ऐसे यूं लाइन ड्रॉ मिला देनी है आपस में।
ऐसे। इसकी जो थिकनेस मोटाई लेंगे वो 1 सेंटीमीटर ही लेंगे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का ये क्या है हमारे पास पोस्ट। पोस्ट में जो कि थिकनेस है हमारे पास 8-10 सेंटीमीटर है। 10 सेंटीमीटर स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 1 सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। आपको इसकी जो थिकनेस ले लेनी है वो ले लेनी है 1 सेंटीमीटर, ये 1 सेंटीमीटर और यहाँ से भी 1 सेंटीमीटर। अब आपको इनको मिला देना है आपस में ऐसे ही, ठीक है। इतना करने के बाद अब रिबैक, जो कि ये डॉटेड लाइन है, ये सब कुछ रिबैक है। अब रिबैक का जो साइज होता है 4 सेंटीमीटर को स्केल में कन्वर्ट करेंगे तो 0.4। स्केल की मदद से आप इसका प्रोजेक्शन ऊपर ले गए, ठीक है, और ऊपर से नीचे की ओर कितना 4 mm नीचे की ओर ड्रॉ किया। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर स्केल की मदद से इसका प्रोजेक्शन ऊपर ले गए और ऊपर से नीचे की ओर 4 mm ऐसे ही लाइन ड्रॉ की, ठीक है। और इन दोनों को आपस में यूँ मिला दिया। ये बन चुका है हमारा रिबैक। रिबैक के बाद हमने बनाया था इसमें पोस्ट। अब देखिए जो ये यहाँ से यहाँ तक ये क्या था पोस्ट। अब पोस्ट का स्केल की मदद से प्रोजेक्शन ऊपर ले गए और उसे यूँ इसका भी शो कर दिया हमने सिंबल यहाँ पर, ठीक है। यानी कि पोस्ट का प्रोजेक्शन लेके ऐसे ही लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। इतना करने के बाद अब जो ये सेंटर सेंटर की लाइन है इनका भी प्रोजेक्शन आप ऊपर की ओर ले जाए ऐसे, और यहाँ से यूँ ऐसे सेंटर की, और जो ये लाइन है इसका भी सेंटर पॉइंट आप ऐसे ही ऊपर ले गए, ठीक है। अब देखिए जो ये लाइन थी इसका भी प्रोजेक्शन ऊपर की ओर ले जाए, ठीक है, और जो ये लाइन है इसका भी प्रोजेक्शन ऊपर ले जाए। और यहाँ से यहाँ तक ये कितनी दूरी पर है 2 mm, 2 mm का भी प्रोजेक्शन ऐसे ही ऊपर ले गए, और इधर से भी 2 mm का प्रोजेक्शन ऐसे ही ऊपर ले गए, ठीक है। और यहाँ से भी इसका प्रोजेक्शन यहाँ ले गए और इनका प्रोजेक्शन यहाँ ले गए। ये बताइए आपको इतना समझ में आया है कि या नहीं, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए यहाँ से यहाँ तक, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का, चूँकि ये सब कुछ लकड़ी का है तो इसमें वुडन का सिंबल शो कर दीजिए ऐसे। इसी प्रकार इसमें भी यहाँ पर ये वुडन का सिंबल आ जाएगा, क्योंकि ये लकड़ी का है सब कुछ, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का ये क्या है पोस्ट। पोस्ट भी चूँकि हमारा वुड का है, इसमें भी वुडन का सिंबल शो कर दीजिए, यहाँ पर भी ऐसे, ठीक है। और इनमें जैसे हमने यहाँ पर ये बनाया है ऐसे ही आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप का बना देना है, ठीक है, यूँ, ठीक है। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी, ठीक इसी प्रकार यहाँ, ठीक है। और इसमें आपको पैनल का सिंबल शो कर देना है। पैनल का सिंबल जो कि दो बराबर बराबर लाइन ऐसे, ये हमने इसलिए बनाया क्योंकि जब आप इसको यहाँ से काट देंगे तो आप इसको जब नीचे से देखेंगे तो ये पैनल दिखेंगे आपको, ठीक है। इसी प्रकार ही हमने यहाँ पर पैनल शो कर दी। और यहाँ से यहाँ तक का ये सब कुछ वुड है, वुडन है, तो इसमें यहाँ पर हम वुडन का सिंबल शो कर देते हैं, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। अब देखिए, अब इसके बराबर चूंकि हमारी होती है ब्रिक मैसोनरी, अब ब्रिक मैसोनरी के लिए आपको 5 mm ऊपर 5 mm नीचे, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पर भी 5 mm ऊपर 5 mm नीचे, ठीक है। और इसकी जो थिकनेस लेनी है वो आप 1-1 सेंटीमीटर ले लीजिए, इधर 1 सेंटीमीटर, इधर 1 सेंटीमीटर, ठीक है, इधर एक, इधर एक, और आपको इसको ऐसे जिगजैग कटिंग में काट देना है और उसमें वुडन ब्रिक वॉल का यानी कि ब्रिक मैसोनरी का सिंबल शो कर देना है, ठीक है। अब ये पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है प्लान, ठीक है, किसका, पैनल एंड ग्लास डोर का, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अब बस ये पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। आप इससे भी डायमेंशंस करिए, ठीक है, आप इसकी 2 से 3 बार प्रैक्टिस करिए, ये आपको बनाना आ जाएगा, ठीक है। इससे अगली वीडियो में हम आपको जो इससे अगला डोर है बैटल एंड लेज डोर, उसकी ड्राइंग बताएंगे, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।